हलो मिस्सा क्लासेस की तरफ से सभी को नमस्कार देखिए अगर जो जेस्ट कौलिफाइंग मार्क आपके नीट में हैं कौलिफाइंग मार्क के ओपर हैं तो आपको डीम्ड यूनिवर्सिटी में मिल जाएगा एड्मीशन यहां तक की जनरल में हैं और EWS में हैं तो 117 मार्क आपको डीम्ड यूनिवर्सिटी में एड्मीशन मिल जाएगा इस से कम नमबर पर आपको एड्मीशन नहीं मिलेगा और एक बात मैंने बताया है जितने कम नमबर होंगे फीस उतनी ज्यादा लगेगी जितने नमबर बढ़ते जाएंगे फीस आपकी कम होती जाएगी तो इसका मतलब फीस जो है वो आपकी कितनी बढ़िया तरीके से पढ़ाई किया है उसी हिसाब से आप से फीस ली जाएगी अगर साल भर आपने मस्ती किया है तो फीस भेंक कर आपको देना पड़ेगा और साल भर जब करके मेहनत किया है तो फीस कम लगेगी क्योंकि बहुत सा की कम है, ऐसे भी कालिज है, तो सब कुछ डिपेंड करेगा आपके मार्क पर, आपके मार्क कैसे है उसी साथ से दीम्ड योनिवर्सिटी में मिलेगा आड्मिशन, तो चल पर नहозंद हैं तो चल को सब्क्राइब करने, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने अपने ग्रूप पर सेयर करने, ओके.